Welcome to Chem Explore channel. तो इस वीडियो में हम लोग और एक न्यू केमिस्ट्री जॉब अपडेट के बारे में डिस्कस करेंगे। आज का जो जॉब है basically oil and natural gas corporation limited ONGC, जो एक प्राइवेट सेक्टर यूनिट है, सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है, जहाँ पे वेरियस असिस्टेंट पोस्ट रिलीज हुआ है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। डेफिनेटली ये जो पोस्ट है ये BSc and MSc chemistry student के लिए है। तो इसके पहले small request, if you are new to this channel, subscribe to this channel for the latest chemistry job update video as well as chemistry topic related videos. And इस चैनल में जो टोटल व्यूअरशिप है उसमें ओनली थर्टी परसेंट लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है। तो एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो। तो स्टार्ट करते हैं। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, ONGC का ही ऑफिशियल वेबसाइट है, जहाँ पर अगर हम लोग करियर में जाएंगे तो करियर में जो ये लिंक है यहाँ पे अगर हम लोग क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग क्लिक करेंगे तो देखो ये इसका लिंक आया है यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर हम लोग क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन होगा। तो यहाँ पे इंग्लिश जो एडवर्टाइजमेंट है यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। एंड ये ऑनलाइन एप्लीकेशन का रजिस्ट्रेशन का लिंक है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो ये इसका एडवर्टाइजमेंट है, recruitment of non executive in ONGC, ठीक है। तो इसका एडवर्टाइज नंबर कुछ ऐसा है, जहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, सेवेंथ मई से स्टार्ट हो चुके हैं अप टू ट्वेंटी एट्थ मई, ठीक है। ऑलराइट, तो यहाँ पे देखो डिफरेंट सेक्टर में जो वैकेंसी उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। डिफरेंट सेक्टर में डिफरेंट वैकेंसी रिलीज हुआ है। तो यहाँ पे name of the post, number of vacancy and reserve for the ex serviceman, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग जाएंगे जो उत्तराखंड जो देहरादून में है, यहाँ पे देखो देखो Junior Technical Assistant जो केमिस्ट्री का तीन वैकेंसी है एंड यहाँ पे एक वैकेंसी एंड यहाँ पे कुछ बैक मार्क कैटेगरी के लिए कुछ वैकेंसी रखा गया है, वन वैकेंसी। टोटल यहाँ पे पाँच वैकेंसी है। उसके बाद अगर हम लोग दिल्ली में जाएंगे तो यहाँ पे कोई वैकेंसी नहीं है। उसके बाद महाराष्ट्र मुंबई में जो वैकेंसी है देखो यहाँ पे केमिस्ट्री स्टूडेंट के लिए Junior Technical Assistant chemistry के लिए दो वैकेंसी है। उसके बाद गोवा में जाएंगे तो यहाँ पे Junior Technical Assistant में दो वैकेंसी है, ठीक है। उसके बाद गुजरात में जाएंगे, गुजरात जो सेक्टर है वहाँ पे Junior Scientific Assistant chemistry में पाँच वैकेंसी, यहाँ पे एक वैकेंसी, यहाँ पे भी पाँच वैकेंसी है, ठीक। उसके बाद Junior Technical Assistant chemistry में चार वैकेंसी है, यहाँ पे भी एक वैकेंसी, ठीक है। तो डिफरेंट सेक्टर में डिफरेंट वैकेंसी यहाँ पे रिलीज हुआ है। राजस्थान जोधपुर में कोई वैकेंसी नहीं है। उसके बाद तमिलनाडु पौंडीचेरी में कोई वैकेंसी नहीं है। आसाम में जो है यहाँ पे देखो Junior Technical Assistant chemistry का एक वैकेंसी है, ठीक है। अगरतला त्रिपुरा में Junior Scientific Assistant में एक वैकेंसी है एंड यहाँ पे भी एक वैकेंसी है। तो वेरियस सेक्टर में वेरियस वैकेंसी है। Junior Technical Assistant chemistry में दो वैकेंसी है, यहाँ पे भी एक वैकेंसी है, ठीक है। कोलकाता वेस्ट बंगाल में कोई भी वैकेंसी नहीं है।
झारखंड में भी कोई वैकेंसी नहीं है, ठीक है। तो इसका टोटल वैकेंसी यहाँ पे रिलीज हुआ है, नियरली थर्टी वैकेंसी यहाँ पे मेंशन किया गया है। उसके बाद यहाँ पे पे लेवल क्या है, देखो ये जो पोस्ट है Junior Scientific Assistant, ठीक है, J S A junior scientific assistant जो मैंने शॉर्ट में लिखा है, इसके लिए देखो ये जो पे लेवल F1 level में इसका पे लेवल है। Junior Technical Assistant का जो पोस्ट है इसका पे लेवल A1 level में है, ठीक है, यहाँ पे मेंशन किया गया। देखो Junior Scientific Assistant का जो लेवल है F1 level, जहाँ पे post graduate degree in chemistry, तो MSc in chemistry student apply कर सकते हैं। Junior Technical Assistant जो पोस्ट है A1 grade का है, जिसका पे स्केल देखो A1 grade का है, इसका इसका पे स्केल है। यहाँ पे कौन सी कैटेगरी का स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, BSc in chemistry as a main subject का स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, तो MSc BSc student apply कर सकते हैं। यहाँ पे कोई गेट नेट का ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, एज लिमिट क्या होने वाला है, तो देखो for F one A one level post other than drilling जो भी है, तो ये जो कैटेगरी है ना सीरियल नंबर वन में, तो यहाँ पे देखो जनरल स्टूडेंट के लिए और ई डब्ल्यू एस स्टूडेंट के लिए 18 year minimum, maximum 30 years, OBC student के लिए 3 ईयर कंसेशन, एस सी के लिए 5 ईयर्स कंसेशन। तो ये एज लिमिट है। इसका On-line application ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। उसके बाद देखो एक candidate can apply for multiple post, maximum 3 post के लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट है how to apply, यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है। On-line application प्रोसीड्योर मैं लिंक दे दूंगा जाके, वहाँ पे On-line application प्रोसीड्योर है। यहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट चाहिए, बहुत ही सिंपल On-line application प्रोसीड्योर है। कुछ रजिस्ट्रेशन फीस भी चाहिए, three hundred rupees for the general, OBC and E W S candidate के लिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आता है, यहाँ पे कैसे इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सिलेक्शन प्रोसेस होगा basically computer based test CBT followed by different skill test और टाइपिंग टेस्ट जहाँ पे एप्लीकेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जाम के बेसिस में होगा। तो यहाँ पे क्या सिलेबस रहेगा उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। देखो यहाँ पे जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, जो पार्ट ए पार्ट बी दोनों पार्ट में होगा। जो पार्ट ए है जहाँ पे general mental ability and aptitude है, जहाँ पे 20% वेटेज रहेगा, एक मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा। यहाँ पे देखो नो नेगेटिव मार्क्स रहेगा, सीबीटी टेस्ट में कोई भी नेगेटिव मार्क्स नहीं है। टोटल 100 मार्क्स का एग्जाम है, 2 आवर्स का एग्जाम है। तो यहाँ पे देखो जो सब्जेक्ट बेस है, मान लो केमिस्ट्री स्टूडेंट का जो सब्जेक्ट बेस है, यहाँ पे 80% वेटेज रहेगा, जहाँ पे 80 क्वेश्चन कैरिंग 1 मार्क्स, ठीक है। बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पे मेंशन किया गया। यहाँ पे देखो candidate must possess a minimum score of 40% marks in the essential qualification. What does it mean essential qualification जो यहाँ पे है, अगर हम लोग ऊपर जाएंगे तो देखो ये जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, ये देखो एसेंशियल क्वालिफिकेशन, इस पोस्ट के लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, इस पोस्ट के लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है उसमें मिनिमम 40% मार्क्स ज़रूरी है, ठीक है। मिनिमम 40% मार्क्स होने के बाद क्या फैसिलिटी मिलेगा, देखो यहाँ पे, यहाँ पे जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा उसका वेटेज रहेगा 85%, ठीक है। उसके बाद एकेडमिक परफॉर्मेंस 15 यहाँ पे जो स्टार है उसका मीनिंग है, देखो अगर किसी के पास essential qualification more than 40 to 50 है वहाँ पे जीरो फाइव मार्क्स मिलेगा। 50 टू 60 परसेंट आएगा तो 10 मार्क्स मिलेगा। अबव 60 परसेंट अगर किसी essential qualification that means B S C M S C में अगर किसी के पास मोर देन 60 परसेंट मार्क्स तो उसको 15 मार्क्स मिलेगा, ठीक है। तो ये ऐसा कैलकुलेशन यहाँ पे किया गया है जूनियर असिस्टेंट केमिस्ट्री के लिए, ठीक है। यहाँ पे देखो Junior Scientific Assistant का भी पार्ट है। तो ये हो गया इसका डिटेल्स। तो मैंने डिस्कस कर दिया कैसे अप्लाई करना है, यहाँ पे कैसे टेस्ट होगा उसका भी मैंने बता दिया। सिलेबस बहुत ही सिंपल यहाँ पे मेंशन किया गया है। सिलेबस जो मैक्सिमम क्वेश्चन पूछा जाता है सिलेबस क्या होगा, तो यहाँ पे देखो subject based subject related syllabus होगा। B S C M S C का सिलेबस ही से क्वेश्चन पूछा जाएगा एंड यहाँ पे एप्टीट्यूड बेस्ड क्वेश्चन होगा। तो यही इसका बेसिक रिक्वायरमेंट है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जाके चेक कर लेना, अप्लाई कर देना। लास्ट डेट है इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन का लास्ट डेट 28 मई है। All the best for the job application and thank you very much for watching this video.